चारों तरफ पहाड़ियों से घिरा हुआ एक छोटा सा गांव था। उस गांव की जनसंख्या भी कोई ज्यादा नहीं थी। वहां के लोग अधिकतर मिलनसार थे, लेकिन उसी गांव में दो दोस्त रहा करते थे जो आए दिन किसी न किसी को परेशान करते रहते थे। उन दोनों दोस्तों का नाम भोला और कालू था। उनकी इन आदत से गांव के अधिकतर लोग बड़ा परेशान रहते थे। वो गांव के छोटे-छोटे बच्चों को पकड़ लेते और उनको परेशान करते या तो फिर आने जाने वाले लोगों को परेशान करते हैं। एक दिन एक बुजुर्ग आदमी सामान लेकर जा रहे थे कि तभी कालू बोलता है,
अरे दादा, इतना भारी सामान लेकर कहाँ जा रहे हो? लाओ मुझे दे दो, क्या है इस सामान में? अरे बेटा, कुछ नहीं, घर का सामान है। तुम्हारा बड़ा भला होगा अगर तुम ये सामान मेरे घर तक ले चलो। लगता है इनकी थैली में खाने पीने का अच्छा सामान है। चल चल, इनकी मदद के बहाने हम इनका सामान देखते हैं और अच्छा लगा तो खा भी लेंगे।
वो दोनों भागकर उस बुजुर्ग आदमी के पास जाते हैं। कालू थैली लेकर पीछे पीछे चलने लगता है और भोला उसके साथ में। कालू देखता है कि थैली में तो केले और फल रखे हैं। वो उनमें से काफी सारे केले और फल निकाल लेता है और थैला भोला को दे देता है।
ये लो दादा, आपका घर आ गया और अपना थैला भी पकड़ो। अब आपको यहाँ तक छोड़ने का जितना किराया लगना था वो हमने आपसे वसूल कर लिया है।
बुजुर्ग आदमी थैली में देखता है तो दो केले और दो सेब पड़े थे। वो अपना सर पीट लेता है कि मैंने इन दोनों से मदद मांगी ही क्यों, और वो दोनों वहां से हंसते हुए भाग जाते हैं।
इन दोनों पर तो मुझे भरोसा करना ही नहीं चाहिए था। पैसे भी गए और फल भी गए।
इसी तरह के बहुत से वाक्य आए दिन किसी न किसी के साथ करते रहते थे। एक दिन की बात है, दोनों दोस्त पहाड़ी पर घूमने के लिए जाते हैं। वहां उन्हें एक बड़ा सा गड्ढा दिखाई देता है जो चट्टान के अंदर था। वहीं उसके पास एक बाज बैठा हुआ था।
देख देख, उधर पहाड़ी की तरफ देख, कितना बड़ा गड्ढा है। जरूर उसके अंदर खजाना होगा, तभी तो ये बाज उसके सामने बैठा हुआ है। भाई तू इतने यकीन के साथ कैसे कह सकता है कि वहां पर खजाना है? अरे जब मैं छोटा था मेरी दादी कहा करती थी कि ऐसी जगह पर लोग बाग अपना खजाना छुपा देते हैं पहले के समय में, और फिर कोई सांप या बाज वहां पर बैठकर अपना पहरा देता है। अरे वाह, नेकी और पूछ पूछ। फिर ऐसा करते हैं, हम लोग वहां जाकर देखते हैं।
उस छोटे से गड्ढे नुमा गुफा के बाहर एक बाज बैठा हुआ था जो काफी बूढ़ा हो चुका था।
उसमें ज़्यादा उड़ने की क्षमता भी नहीं बची थी। भोला और कालू हाथ पर उसे भगाने की कोशिश करते हैं। बाज बार बार अपने पंख फड़फड़ाकर वहीं बैठ जाता है।
यार, मुझे नहीं लगता है सचमुच में यहाँ पर कोई खजाना है। देखा, ये बाज तो यहाँ से उड़ ही नहीं रहा। ऐसा करते हैं, इसे पत्थर मारकर उड़ा देते हैं।
भोला और कालू वहाँ से कुछ पत्थर उठाकर उस बाज पर मारने लगते हैं। बाज न उड़ पाने के कारण अपने बड़े बड़े पंखों से अपना बचाव करने लगता है, लेकिन पत्थरों के पड़ने से उसके पंख टूटने लगते हैं। वो बुरी तरह घायल हो नीचे गिर जाता है। इतने पर भी दोनों दोस्तों को शांति नहीं मिलती और वो बड़े से पत्थर से उस बाज को मार डालते हैं।
चल चल, अब अंदर जाकर देखते हैं, जरूर वहां पर खजाना होगा।
लेकिन जैसा कि दोनों सोच रहे थे वैसा वहां कुछ भी नहीं था। वो बाज का घर था जिसे उन दोनों ने मार डाला था। वो दोनों अपनी बेवकूफ़ी पर हंसते हुए वहां से चले जाते हैं। कुछ दिनों बाद उन्हें ऐसा लगता है कि वो जहां कहीं भी जाते हैं एक काली सी परछाई उनका पीछा करती है।
क्या बताऊं तुझे, कल मैं छत पर गया था। मां ने कहा था छत से कपड़े उतार ला। जैसे ही मैं कपड़े उतारने के लिए गया, मुझे ऐसा लगा कि काली सी परछाई मेरे सर के ऊपर से गई है और वो कह रही थी कि तुम्हें तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। क्या सच में? मुझे तो लगा कि ऐसी घटना सिर्फ मेरे साथ हुई है। तुझे पता है, कल मैं कुएं की मुंडेर पर बैठा हुआ था कि तभी मुझे लगा कि कुएं के अंदर से कोई परछाई मेरे पीछे आकर खड़ी हो गई है। मैंने जैसे ही पलट के देखा तो मैं कुएं में गिरते गिरते बचा। यार भोला, समझ में नहीं आ रहा है ये हो क्या रहा है। ऐसा करते हैं, कुछ दिन घर से बाहर ही नहीं निकलते।
दोनों दोस्त अपने अपने घर चले जाते हैं और दो तीन दिन तक वो घर से बाहर नहीं निकलते। उधर वो बाज जो अब भूतिया बाज बन चुका था उन दोनों को तलाश कर रहा था, लेकिन वो दोनों अपने घर से बाहर ही नहीं निकले। तो वो भूतिया बाज गुस्से में गांव वालों को परेशान करने लगा। अरे बचाओ बचाओ, देखो तो ये काली परछाई, ये काली परछाई जैसा बाज मेरे बच्चे को लेकर जा रहा है। अरे कोई तो बचाओ। <laughs> गांव के कुछ लोग देखते हैं कि काली सी परछाई वाला बड़ा बाज उस बच्चे को अपने पंजों में दबाए उड़ रहा है। तभी वो लोग बाज पर पत्थर फेंकने लगते हैं।
मैं इस बच्चे को छोड़ दूंगा, लेकिन पहले मेरे कातिलों को मेरे हवाले करो। अगर तुम गांव वालों ने ऐसा नहीं किया तो मैं इस गांव को तबाह कर दूंगा। यहाँ के सभी लोगों को उठाकर ले जाऊंगा और ऐसी जगह छोड़ दूंगा कि तुम भूख प्यास से मर जाओगे।
पर हमें कैसे पता चलेगा कि तुम्हें किसने मारा है? इसमें इस बच्चे की कोई गलती नहीं है। पहले तुम इसे छोड़ो और हमें विस्तार पूर्वक बात बताओ।
भूतिया बाज़ गांव वालों को सारी बात बता देता है। गांव वाले हैरान थे कि आखिर ऐसा कौन कर सकता है। हो ना हो, ये काम जरूर कालू और भोला का होगा। वही लोग ऐसी खुरापात कर सकते हैं। नहीं नहीं, मेरा भोला ऐसा नहीं कर सकता। मानती हूँ कि वो लोगों को परेशान करता है, लेकिन वो किसी बेजुबान पक्षी को नहीं मार सकता। और फिर वो तो कई दिनों से घर से बाहर ही नहीं गया है बहन। पर ये बाज तो कह रहा है कि वो इसी गांव के लोग हैं, फिर कौन हो सकता है? बाज सारे गांव वालों को एक ही दिन का समय देकर वहां से चला जाता है। और एक दिन बीत जाने के बाद वो गुस्से में गांव के अंदर आता है और वहां के लोगों के घरों के ऊपर पत्थर बरसाने लगता है, जिससे आने जाने वाले लोगों को चोट लगती है और वो घायल हो जाते हैं। पूरा दिन गांव वाले परेशान रहते हैं और उधर भोला और कालू समझ जाते हैं कि ये तो वही बाज है और उन दोनों को मारकर ही दम लेगा, इसलिए वो दोनों अपने घर से बाहर ही नहीं आते। क्यों रे कालू, सच सच बता, कहीं तूने तो भोला के साथ मिलकर उस बाज को नहीं मारा? देख, सच सच बता दे, अभी कुछ हो जाएगा वरना उस बाज का गुस्सा दिन पर दिन बढ़ता चला जाएगा और एक दिन देख लेना इस गांव के सभी लोगों को वो मार डालेगा। <laughs>
अरे नहीं नहीं माँ, मैंने और भोला ने ऐसा कुछ नहीं किया। वो तो बस मुझे आजकल चक्कर बहुत आते हैं, इसलिए मैं घर पर रहता हूँ।
लेकिन मन ही मन कालू बुरी तरह डर चुका था और अगले दिन बाज वापस गांव में आता है और आज वो सारे गांव के ऊपर आग के गोले बरसाता है, जिससे लोगों के घरों में आग लग जाती है और सब तरफ अफरा तफरी मच जाती है। सब अपने घरों को और अपने आप को बचाने की कोशिश करने लगते हैं। आखिर किसी तरह लोग अपने घरों को बचाने में कामयाब हो जाते हैं। बाज वहां से चला जाता है, लेकिन सभी परेशान लोग गांव के मुखिया के पास जाते हैं।
भाइयों, मेरे पास आने से कुछ नहीं होगा। गांव के जिन लोगों ने उस मासूम बाज को मारा है, उन लोगों को सबके सामने आना ही होगा, वरना तो वो बाज हम सब गांव वालों को मार डालेगा।
मुखिया देखता है सारा गांव वहां पर था, लेकिन भोला और कालू नहीं थे।
देखो भाई लोग, हो ना हो ये काम मुझे भोला और कालू का ही लग रहा है। जाओ उन्हें बुला कर लाओ।
कुछ लोग जाते हैं और उन दोनों को पंचायत में आने के लिए बोलते हैं। जैसे ही वो दोनों घर से बाहर निकलते हैं, वो भूतिया बाज़ आ जाता है और उन दोनों पर झपट्टा मार उन्हें पंजे में दबाकर उड़ जाता है। ये देखकर सारे गांव वाले और भोला और कालू का परिवार परेशान हो जाते हैं।
देखा देखा तुम लोगों ने, आज जैसे ही वो दोनों बाहर निकले बाज उन्हें लेकर उड़ गया। इसका मतलब उन दोनों ने ही इस बाज को मारा था। हे भगवान, हमारे बच्चों से ये क्या हो गया? गांव वालों हमारी मदद करो, अब बाज हमारे बच्चों को मार डालेगा। अरे मुखिया जी, आप ही कुछ करो।
उधर वो भूतिया बाज़ उन दोनों को ले जाकर उसी पहाड़ी पर खड़ा कर देता है।
<laughs> तुम दोनों ने क्या सोचा था कि तुम मुझसे छुप कर कहीं बैठ जाओगे? जिस तरह तुम लोगों ने मुझे मारा है, अब मैं तुम लोगों को इस पहाड़ी से धक्का दूंगा और तुम भी मेरी तरह मारे जाओगे। <laughs> हमें माफ कर दो। हमें उस दिन लगा कि पहाड़ी के अंदर खजाना है और और तुम उसका पहरा दे रहे हो। तुमने क्या सोचा क्या नहीं सोचा, मुझे उससे अब कोई मतलब नहीं है। तुम लोगों ने मुझे मार डाला और अब इसलिए मैं भी तुम दोनों को मार डालूंगा। <laughs>
तभी वहां पर गांव वाले भी आ जाते हैं और पहाड़ी पर दोनों को भूतिया बाज़ के साथ देखकर घबरा जाते हैं। भूतिया बाज़ उन दोनों को अपने बड़े-बड़े पंखों से धक्का दे देता। वो दोनों नीचे गिरकर बुरी तरह घायल हो जाते हैं। फिर वो बाज उड़ता हुआ नीचे आता है और जैसे ही वो उन्हें मारने लगता है, मुखिया अपने साथ एक पंडित को भी लेकर आया हुआ था। वो जल्दी से उस बाज के ऊपर तंत्र मंत्र कर उस पर भस्म डाल देता है, जिससे वो भूतिया बाज गायब हो जाता है। गांव वाले कालू और भोला को देखते हैं, उनके शरीर की काफी हड्डियां टूट चुकी थीं। वो लोग उन्हें हॉस्पिटल लेकर जाते हैं।
देखा तुम लोगों ने, तुम्हारी ऐसी हरकतों की वजह से ही आज तुम दोनों की ऐसी हालत हुई है। अगर तुम दोनों में अकल आ गई हो तो आइंदा से कभी भी ऐसी कोई हरकत मत करना, वरना आज तो तुम लोगों की हड्डियां टूटी हैं, किसी दिन ऐसा होगा कि तुम लोग मरे हुए मिलोगे, मरे हुए। हमें अपनी गलतियों का एहसास हो गया है। हम हम आप सबसे माफी मांगते हैं और उस भूतिया बाज़ से भी, और वादा करते हैं आज के बाद हम कभी किसी को परेशान नहीं करेंगे। हाँ।
उन दोनों को ठीक होने में काफी महीने लग जाते हैं और उसके बाद वो किसी को भी परेशान नहीं करते।